अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ में Tawa kabab की रेसिपी, जो आपने मुंब्रा में खाई होगी, बॉम्बे में खाए होंगे। तो यहाँ पर है ये Tawa kabab पाव के साथ में, बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत इजी और सिंपल रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर मैंने पाव किलो चिकन का कीमा लिया है, मतलब जो ब्रेस्ट पीस होते हैं, चिकन के बोनलेस पीस होते हैं, उसको मिक्सर में एक बार घुमा दीजिए तो यहाँ पर आपका चिकन का कीमा बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पाव किलो ही लिया है, पाव किलो के हिसाब से भी आपको मसाले, सारे मसाले बताऊँगी, है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले एक टेबल स्पून है, जितना टेबल स्पून होता है वो अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे हम, ज़्यादा नहीं लेना, मैं अपने चिकन के हिसाब से बता रही हूँ, आप क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिए, आपको ज़्यादा अदरक लहसुन का पेस्ट पसंद है तो। यहाँ पर दस मिर्ची लिए है मैंने, तो यहाँ पर तीखा भी आप अपने हिसाब से रखिएगा, कबाब जब तेज़ ना हो तो क्या मज़ा। तो यहाँ पर मैंने इसको क्रश करके ले लिया है मिर्चियों को। यहाँ पर एक नींबू का रस लिया है, नींबू छोटा था इसलिए मैंने इसका एक नींबू का लिया है, अगर आप बड़ा है तो आधा नींबू का रस ले सकते हो। यहाँ पर एक टेबलस्पून भर के चने का आटा होता है, जो बेसन होता है वो लिया है मैंने, इसको भून लिया है। भून लेना, कच्चा नहीं डालना, कच्चा डालोगे तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर है जो मसाले, धनिया पाउडर है, क्रश किया हुआ धनिया पाउडर है, दरदरा होता है वो, और गरम मसाला पाउडर, ये दोनों हाफ टेबल स्पून है। बाकी जो तीनों मसाले हैं, जैसा काली मिर्ची का पाउडर, ज़ीरा पाउडर और लाल मिर्ची का पाउडर है ना, ये एक एक हिसाब से रखिएगा। और बीच में नमक है, जो आपको नमक नहीं दिख रहा है, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। और आपको कुछ समझ में नहीं आया तो मैंने मतलब जो इंग्रेडिएंट्स है डिस्क्रिप्शन में डाल देना है। तो यहाँ पर ऑमलेट कट कर लिया है एक बड़े साइज़ के प्याज को, एक मुट्ठी धनिया, एक कोतमीर और एक मुट्ठी पुदीना लिया है यहाँ पर मैंने। तो पुदीना लाजमी ऐड करें इसमें, तो पुदीने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। फ्रेंड्स इसको मतलब ये जो कबाब है ना, उसको आपने यहाँ पर एक अंडा लिया है मैंने, तो उसको आप है ना जो मटन का कीमा होता है ना उसमें बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर एक पाव है, पाव जो होते हैं हमारे खाने वाले वड़ा पाव वाले पाव, उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था, एक एक दो टेबल स्पून। पाव का फंडा मुझे कुछ ऐसा समझ में नहीं आता है, शायद से बाइंडिंग के लिए इसमें मिक्स करते होंगे, टेस्ट का कुछ ये है नहीं। तो चलिए हम डाल देते हैं पाव, क्योंकि मेरे मम्मी है ना वो ब्रेड डालते थे। अगर आपके पास पाव नहीं है डालते हैं तो अगर आपके पास पाव नहीं है तो आप ब्रेड डाल दीजिए। मतलब ब्रेड को एक बार मिक्सर में जो ब्रेड का क्रम होता है जो हम इसमें डालते हैं चिकन नगेट्स में, वैसा करके डाल दीजिए अगर आपके पास पाव नहीं है तो। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हो कि अगर मतलब आप अच्छे से मिक्स कर ले कर रहे हो और कबाब का अगर आपका शेप बाद में नहीं बन रहा है, क्योंकि हम इसको रखेंगे दस से पंद्रह मिनट या आधा घंटा रखिएगा, आधा घंटा बेस्ट है, क्योंकि सारे मसाले और चिकन अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना तो अच्छा टेस्ट आता है। तो इसको अच्छे से मिक्स करके मैं आधे घंटे तक रख दूँगी। तो अगर इसके रखने के बाद में अगर आपका ये जो बैटर है, जो मतलब कबाब का मिक्सचर, अगर वो हाँ पतला हो जाता है, मतलब जैसा प्याज पानी ये हो जाता है ना, पतला हो जाएगा ना, तो आप इसमें एक और पाव डाल सकते हो। तो यहाँ पर एक टेबलस्पून जितना मैंने ऑयल डाल दिया और इसको मैं ढक के रख दूँगी आधे घंटे तक। देख सकते हो आधे घंटे के बाद में ये एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हो अच्छे से मिक्स हो चुका है। मैंने आधे से एक घंटे तक रख दिया था, सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया। मैरिनेट करते हैं ना हम चिकन को, मैरिनेट करने के बाद में कैसा अच्छा टेस्ट आता है ना, वैसे इसको मैरिनेट करेंगे ना, क्योंकि ये कच्चे चिकन मतलब कच्चे गोश्त के मतलब कबाब है, तो इसको मैरिनेट करना ज़रूरी है, है ना। मैरिनेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। हाथों में हम तेल लगा लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमें अब इसको शेप देना है, क्योंकि ये थोड़ा सा जो बेटर होता है ना, बैटर बैटर क्या है, तो यहाँ पर हम तवे पे तेल डाल देंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमने Tawa kabab बनाना है तो तवे पे ही बनाएंगे हम इसको। तो अक्सर हम तो तवे पे ही बनाते हैं। तो हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और कबाब को हमारा शेप दे देंगे, कबाब को हमारा शेप, कबाब को हमारे शेप दे देंगे। तो देख सकते हो थोड़ा थोड़ा सा लीजिएगा, मतलब थोड़ा सा ऐसा गोला बना देना और इसको दबा देना। <laughs> एक हाथ से बनाते हैं, मतलब जैसे मार्केट में देखा होगा हम खड़े खड़े कबाब खाते हैं मार्केट में, क्या हमारे यहाँ तो खाते हैं, तो वो तो एक हाथ से लेते हैं, एक हाथ से प्रेस करते हैं और फटाफट डालते हैं और बना देते हैं। छोटे छोटे होते हैं उन लोगों के कबाब, तो हम थोड़ा सा साइज़ बड़ा रखेंगे यहाँ पर कबाब का।
तो देख सकते हो ये कबाब बनके बिल्कुल मस्त अच्छे से तैयार है। अगर आपके कबाब नहीं बन पा रहे होंगे तो मैंने कहा ना इसमें एक दो दो ब्रेड डाल दीजिएगा, मतलब या फिर पाव है तो आप पाव भी डाल सकते हो। तो एक एक कबाब, एक एक करके हम कबाब इसमें डाल सक डाल देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है। अगर आप हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करोगे ना तो आपके कबाब है ना ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, क्योंकि हमने इसमें कच्चा कीमा यूज़ किया है ना, कच्चा जो चिकन होता है वो यूज़ किया है, तो मतलब अंदर से कच्चे लगेंगे और ऊपर से ऐसे काले काले पड़ जाएंगे, मतलब जल जाएंगे। तो इसे लो फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा। लो फ्लेम पर बहुत अच्छे से बनते हैं ये, बहुत अच्छे से पकते हैं, तो इसे लो फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने कितना सा मतलब कितना मोटा रखा है कबाब को। तो यहाँ पर हम ज़्यादा कबाब नहीं डालेंगे एक तवे पर, ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच डालेंगे। आपका तवा का साइज़ बड़ा है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, लेकिन हमें पलट के साइड में लगा कर रखना है ना कबाब को, जैसा हम बाज़ारों में खाते हैं। तो बॉम्बे में खाया होगा आपने, मुंब्रा में खाया होगा, तो वैसे ही कबाब बन रहे हैं आज। तो इसको हम तीन चार मिनट के बाद में, मतलब लो फ्लेम पर मैंने इसको तीन चार मिनट तक फ्राई कर लिया। अब तीन चार मिनट के बाद में हम इसको पलट लेंगे। देख सकते हो माशाल्लाह से बहुत अच्छा कलर आया है। तो मतलब ये पक भी रहे हैं अंदर से और कलर भी अच्छा आ रहा है। तो हमने इसको ऐसी पलट लेना है और पलट के तवे के साइड में लगा देंगे हम, मतलब अभी फ़िलहाल इसको एक मिनट तक ऐसे ही रखेंगे बीच में, इसके बाद में हम इसको साइड में लगा देंगे फ्राई करने के लिए, ताकि तवा तो गर्म होता ही है ना, तो बीच वाले भी कबाब बनते रहे और साइड में भी ये कबाब सेकते रहे, जैसा हमने बाज़ारों में देखते हैं। तो उन लोगों के तवे क्या बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो फिर मतलब जब भी हम मतलब जब भी जब खाने जाते हैं तो एकदम गरम गरम कबाब रहता ही है। तो यही इसको भी मैंने बनाकर तवे पे ही रख दिया था, Iftari के टाइम पे हमने लिए थे इसको Iftari के कुछ देर पहले, तो क्योंकि कबाब जो होते हैं वो गर्म ही अच्छे लगते हैं ना, इसीलिए। तो इसको भी हम थोड़ा साइड में लगा देंगे तवे के जो साइड में होते हैं, ताकि ये जो नीचे से थोड़े से जो कच्चे हैं आ, मतलब जो इसका कलर है वो अच्छे से कलर भी आ जाएगा और जो आ, चिकन का अंदर जो कच्चापन है वो भी चला जाएगा, क्योंकि तवा गर्म है, साइड में इतना गर्म नहीं होता है तवा। और गैस की फ्लेम भी मैंने देख सकते हो, तवा तेल ज़रा भी ख़राब नहीं हुआ है, तो लो से मीडियम ही रखी है। तो फिर यहाँ पर इसी तरह से हम सारे कबाब अभी इसमें एक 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 करके सारे कबाब बनाकर डालते जाएंगे और पलटते जाएंगे और साइड में लगाते जाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने ऐसे ही किया है सारे कबाब को। तो यहाँ पर लास्ट में तीन कबाब भी डाल दिए उसमें और इसको हम अभी पलट लेंगे। बहुत जल्दी बन जाते हैं दस मिनट में। तो आप इसका मिक्सचर भी बना के रख सकते हो, लेकिन प्याज लास्ट में ही ऐड करना, प्याज क्योंकि प्याज पानी छोड़ती है, है ना। तो या फिर प्याज का पानी भी निकाल सकते हो आप, आपकी मर्ज़ी है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितना अच्छे लग रहे हैं ना माशाल्लाह से। तो हम इसको निकाल देंगे, अब हो चुके हैं ये कबाब। तो फ्रेंड्स बन के तैयार हैं हमारे Chicken Kabab, देख सकते हैं चिकन Tawa kabab. तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए इसको, इसके लिए इसको चाहिए प्याज और हरी चटनी, पुदीना और नींबू, ये दो चाहिए ही चाहिए। टमाटो केचप ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी, आप कैसे भी खा सकते हो। तो यहाँ पर मैं पाव में लगा रही हूँ हरी हरी चटनी जो लगा कर देते हैं ना, वो हरी खट्टी मीठी तीखी चटनी, मीठी नहीं होती है तो वैसी चटनी। और अभी आपकी मर्ज़ी है, आप चाहे तो दस रुपये वाला लीजिए कबाब पाव या पाँच रुपये वाला। मजाक कर रही थी, पाँच रुपये वाले में एक ही कबाब डाल के देते हैं लोग। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बन के तैयार है हमारे कबाब पाव, Tawa kabab पाव। लाजमी इसे ट्राई कीजिए आप इफ्तार में, सबको बहुत पसंद आएंगे। बहुत इजी और सिंपल और बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी रेसिपी के साथ में, इफ्तार की रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफिज़।